अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज ये बहुत ही मज़ेदार सा और बहुत ही यूनिक फ्लेवर वाला केक मैं आपको सिखाऊंगी। वनीला हो गया, चॉकलेट हो गया, ये सारे केक्स मैं कहती हूँ इस केक के आगे फेल हैं। इस यूनिक फ्लेवर केक का नाम है जी kulfa फ्लेवर केक और ये kulfa cake बहुत मज़े का टेम्पटिंग बनता है। आप इसको ट्राई करेंगे तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आप kulfa आइसक्रीम खा रहे हैं। बस इस मज़ेदार से केक को सीखने के लिए आपको बिना स्किप किए वीडियो देखना है।
वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट भी करिएगा।
तो आप लोग इस रेसिपी को एज़ it is follow करेंगे तो आपको भी इतना ही मज़ा आएगा जितना मुझे और मेरी फैमिली को आया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़े का केक बना था। तो चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। आज की केक रेसिपी में जो सबसे अहम इंग्रेडिएंट है और सबसे मेन इंग्रेडिएंट है वो है जी Burfi. अब ये Burfi मेरे घर में काफ़ी ज़्यादा आई थी, एक इवेंट पे आई थी और ये काफ़ी ज़्यादा थी, तो फिर मैंने इसको टाइमली फ्रीज़ कर लिया था क्योंकि Burfi के साथ और मिठाइयाँ भी थीं तो वो तो खाई जा रही थी, लेकिन
जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बच गई थी क्योंकि हम घर वालों को Burfi ज़्यादा पसंद नहीं है, खा लेते हैं लेकिन हमें दूसरी मिठाई ज़्यादा मज़े की लगती है।
तो बस मैंने इसको टाइमली सेव कर लिया और फिर मैंने सोचा था इसका मैं कुछ बनाऊंगी, कुछ बनाऊंगी, तो मेरे जहन में कुछ भी नहीं आ रहा था। फिर मैंने कहा चलें केक में ट्राई करते हैं और अच्छा बन गया तो ठीक है, नहीं बना तो चलो भाई घर वालों से माज़रत कर लूँगी। <laughs> लेकिन खैर ये बहुत ज़्यादा मज़े का बना था, ठीक है। अच्छा, अब मैंने क्या किया, मैंने फ़्रोज़न Burfi को पहले मैंने डीफ्रॉस्ट किया, उसमें से मैंने आठ दस पीस ले लिए और ये Burfi मिक्स Burfi थी, कुछ बहुत ज़्यादा मीठी थी, कुछ फीकी थी, कोई खोए वाली थी, तो कोई कोकोनट वाली थी, सारी मिक्स करके ना मैंने ये ले लिए आठ से दस पीसेस, बड़े बड़े पीसेस थे, छोटी पीसेस नहीं थे। उनको मैंने क्रम्बल किया और मैंने इसमें हाफ़ कप पानी डाला और इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे इसको मेल्ट कर लिया है और इसको अच्छे तरीके से थिक होने तक इसको मैंने पकाया है, इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा, ठीक है। अभी ये इसकी कंसिस्टेंसी आप लोग ये देख लें, इतनी होनी चाहिए। अच्छा, अब क्योंकि ये खोया वगैरह होता है तो ठंडा होगा तो ये थोड़ा सा मज़ीद थिक हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे ये देखें, अब ये मैंने तकरीबन तकरीबन आधे घंटे इसको मैंने फ़ैन के नीचे रखा तो ये थिक हो गई। अब इसकी कंसिस्टेंसी इतनी थी तो मैंने इसको बोल में डाल दिया और इसको मैं रख दूँगी फ्रिज में ताकि ये अच्छे तरीके से ठंडी हो जाए और फिर हम इसको अच्छे तरीके से यूज़ भी कर सकें। तो यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है, ये आधा घंटा या एक घंटा मैंने पंखे के नीचे इसको ठंडा कर लिया था। अब चलते हैं जी केक बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम स्पंज बना लेते हैं और स्पंज की जो रेसिपी है वो मैं आपको measuring cups में दे रही हूँ। और सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने मैदा लिया है और मैदा मैंने लिया है वन थर्ड कप और इसको मैंने चम्मच से भर लिया है, ओवरफिल करना है और उसके बाद जो है मैंने इसको ऊपर से लेवल कर दिया था। और साथ में मैं ले रही हूँ वन टेबल स्पून, ठीक है, वन थर्ड कप और वन टेबल स्पून मैंने ले लिया है मैदा।
और ग्राम्स में ये बन जाएगा सिक्सटी थ्री ग्राम्स, ठीक है। ये तकरीबन तकरीबन आपका आधा किलो केक के लिए रेसिपी है। और यहाँ पे मैंने ली हुई है पिसी हुई चीनी, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है और वन थर्ड कप ही लिया है और उसको भी मैंने ओवरफिल कर लिया और किसी भी फ्लैट चीज़ से इसको कट कर लेंगे, लेवल्ड कर लेंगे। और इसको भी मैंने मेजर किया है तो ये भी तकरीबन सिक्सटी थ्री ग्राम होनी चाहिए। ये है जी वन थर्ड कप। अच्छा, यहाँ पे ये फिफ्टी एट ग्राम मैंने ली है चीनी। अच्छा, चीनी मैंने इसलिए कम ली है क्योंकि मैंने इस स्पंज में Burfi वाला ये मिक्सचर भी ऐड करना है तो मीठा बिल्कुल लेवल्ड हो जाएगा।
यहाँ पे मैंने three by four teaspoon baking powder add किया है मैदे में। तो यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स पड़े हुए हैं, चीनी हो गया, मैदा हो गया, ठीक है। ग्राम्स में भी मैंने आपको बता दिए, measuring cups में भी मैंने बता दिए। दो अदद अंडे हैं। ये Burfi वाला बैटर जो मैंने आपको सिखाया है, मिक्सचर कैसे बनाया है, ये आप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लोग ऐड करना चाहें तो कर लें, नहीं करना चाहते तो ना करें। और टू टेबल स्पून इसमें जाएगा ऑयल। अच्छा, आज का जो स्पंज बनेगा वो बड़े ही डिफरेंट तरीके से मैं बना रही हूँ, लेकिन अगर आप लोग इस तरीके से नहीं बनाना चाहते तो it's up to you. जैसे मैं रेगुलर तरीके से बनाती हूँ आप लोग वैसे भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आज क्या किया है कि अंडे की जर्दियाँ और अंडे की जो सफ़ेदियाँ थी उनको अलग कर दिया। अच्छा, अब मैंने क्या किया है, दो अदद अंडे की जो जर्दी थी उसमें मैंने आधी चीनी डाल दी, यानी कि जितनी मैंने मेजर की थी उसका हाफ मैंने चीनी इसमें ऐड कर दी है और उसको हैंड विस्क से अच्छे तरीके से फेंट लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी Burfi वाला मिक्सचर, तीन चम्मच भर के ऐड कर दूंगी। इससे ये है कि स्पंज में खोए वाला टेस्ट आता है, मुझे तो बड़ा ही अच्छा लगा था, बहुत ही मज़े का फ्लेवर लगा था। तो बस इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और साथ ही मैं डाल दूँगी कुकिंग ऑयल टू टेबल स्पून के बराबर है, इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी मैदा और बेकिंग पाउडर छान के अच्छे तरीके से इसको छान लेंगे और फिर इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स भी कर लेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसमें एसेंस ऐड करूँगी, बटर एसेंस है बेक हाउस का, और टू ड्रॉप्स इनफ होते हैं हाफ़ के जी केक के लिए। इसका बड़ा ही स्ट्रॉन्ग सा एरोमा होता है, लेकिन बहुत ही मज़े का फ्लेवर होता है। थोड़ा सा बैटर मुझे थिक लग रहा था तो मैंने टू टेबल स्पून मिल्क ऐड कर दिया।
मिल्क ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया और इसको साइड पे कर लिया। और अब मैं एग वाइट्स को अच्छे तरीके से बीट करूँगी। स्टार्टिंग में मैंने जो शुगर बचा के रखी थी वही मैंने इसमें ऐड कर दी है। और एग वाइट और शुगर को अच्छे तरीके से बीट करना है, अच्छी सी इसकी मेराइन बना लेनी है, इसकी जो स्टिफ पीक्स हैं वो बन जाने चाहिए, ठीक है। ये बन जाएंगे तो फिर हम अपना अगला प्रोसेस करेंगे। और यहाँ पे हमारे इलेक्ट्रिक बीटर का काम ख़त्म हो गया। इलेक्ट्रिक बीटर हमने सिर्फ़ और सिर्फ एग वाइट्स को फ्लफ़ी करने के लिए ही यूज़ किया है। अच्छा, अब मैंने क्या किया है, एग वाइट्स को एग योक वाले बैटर में फ़ोल्ड करना है, अच्छे तरीके से मिक्स करना है। लेकिन अगर आप लोग हैंड विस्क यूज़ कर रहे हैं या स्पैचुला यूज़ कर रहे हैं तो आपने ओवर मिक्सिंग नहीं करनी। ओवर मिक्सिंग से स्पंज जो है वो डोम शेप में बन जाता है और वो बैठ जाता है। ठीक है जी, साइड से बैठ जाएगा, ऊपर से उभर जाएगा। और अच्छे तरीके से मैंने हल्के हाथ से ही मिक्स करना है, ठीक है। अच्छा, फिर मैंने इसको सिक्स इंच राउंड पैन में पोर किया और इसको पतीले में बेक कर लिया है। तकरीबन तकरीबन मेरे पच्चीस से तीस मिनट के अंदर अंदर ये स्पंज अच्छे तरीके से बेक हो गया था। इसको मैंने ठंडा कर लिया था और इसको ठंडा होने के बाद मैंने इसको फ्रिज में भी रख लिया था ताकि ये अच्छे तरीके से ठंडा रहे। और पतीला बेकिंग टिप्स एंड ट्रिक्स का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और अब मैं इसकी स्टैकिंग करने लगी हूँ, यानी कि अपने केक की फ़ाइनल फ्रॉस्टिंग करेंगे, सारा कुछ इसकी डेकोरेशन करेंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इसके टॉप पे जो सॉफ्ट सी एक कैरामलाइज सरफेस होती है उसको मैंने हटा दी और स्पंज की माशाल्लाह बड़ी ही ज़बरदस्त हाइट आई थी। और इसमें क्या है कि मैंने इसकी फिर थ्री लेयर्स की हैं। हाइट अच्छी थी तो इसलिए मैंने थ्री लेयर्स की हैं। अगर इसकी हाइट कम होती तो फिर मैं टू लेयर्स करती। तो दो अंडों से भी बड़ी ज़बरदस्त और परफेक्ट हाइट आई। और इसका जो स्पंज का टेक्सचर था मुझे बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही वेलवेटी से लगा था, मुझे बड़ा ही पसंद आया था ये स्पंज। अच्छा, यहाँ पे अब मैंने सोकिंग के लिए क्या किया, आधा कप दूध लिया है और उसमें मैंने दो चम्मच बड़े भर के डाल दिया है Burfi वाला मिक्सचर। दूध भी ठंडा है, स्पंज भी ठंडा है, Burfi वाला मिक्सचर है वो भी ठंडा है, क्योंकि अब हैं गर्मियाँ, तो गर्मियों में हर चीज़ आपने ठंडी ही यूज़ करनी है ताकि जब हम क्रीम वर्क करें तो वो मेल्ट ना हो। और आज मैंने इसकी सोकिंग चम्मच से की है, खुल के की है जितना मैं कर सकती थी, क्योंकि मुझे ना बड़ा ही सॉफ्ट सा और बहुत ही मुलायम सा एक केक चाहिए, इसलिए मैंने इसको ज़रा खुले हाथ से मॉइस्ट की है। और ऐसा नहीं है कि इसका मॉइस्चर लीक हो रहा हो, ठीक है, बिल्कुल इतना था कि वो स्पंज में अच्छी तरीके से जज्ब हो गया था। अच्छा, यहाँ पे क्रीम को मैंने हार्ड विप कर लिया है और kulfa फ्लेवर थोड़ा सा येलोइश सा होता है, थोड़ा सा ऑफ वाइट सा होता है, तो मैंने इसलिए विपिंग क्रीम में एक ड्रॉप येलो ऐड किया था। और विपिंग क्रीम जब विप हो गई थी तो मैंने अभी आपके सामने टू टेबल स्पून इसमें ऐड कर दी है यही Burfi वाला मिक्सचर, खोया मिक्सचर। जी, स्पंज पे क्रीम लगाने से पहले मैंने स्पंज पे वन टीस्पून के बराबर जो है वो Burfi वाला मिक्सचर लगाया और उसको नाइफ से स्प्रेड कर दिया और फिर मैंने इसके ऊपर क्रीम लगाई। और क्रीम लगाने के बाद भी मैं थोड़ी सी जो है ना इसके ऊपर Burfi वाला मिक्सचर लगाऊंगी ताकि टेस्ट जो है ना वो उधम टेस्ट आए, यानी आपको खाने के बाद वाकई लगे कि भाई आप लोग kulfa आइसक्रीम ही खा रहे हैं। अच्छा, मज़ीद इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए मैंने इस पर सोने पे सुहागा लगा दिया, यानी कि ड्राई नट्स लगा दिए हैं। यहाँ पे आ, मैंने पिस्ता लिया है और काजू लिए। काजू मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैंने काजू ज़रूर ऐड किए हैं। और पिस्ता से ये है कि इसकी लुक कंप्लीट होगी। सेंटर में फिलिंग में आप लगाएं या ना लगाएं, लेकिन जब हम टॉप पे लगाते हैं ना तो पिस्ता थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन होता है, तो उससे लुक बड़ी इन्हेंस हो जाती है। और यहाँ पे सेकंड लेयर को भी मैं अच्छे तरीके से मॉइस्ट करूँगी वही Burfi वाले मिल्क से। और फिर सेम प्रोसेस ही होगा कि मैं Burfi वाला मिक्सचर लगाऊंगी, फिर क्रीम लगाऊंगी, फिर Burfi वाला मिक्सचर लगाऊंगी और फिर ड्राई नट्स लगाऊंगी और फिर मैं रख दूंगी बॉटम लेयर, यानी स्पंज की जो सबसे लास्ट वाली लेयर जो पैन के साथ बेक होके आती है वही वाली हमेशा मैं टॉप पे लगाती हूँ। इससे ये क्रम्स जो हैं वो ज़्यादा हमारी क्रीम में नहीं आते और केक जो है वो बहुत ज़्यादा इवन और बहुत ही स्मूथ सा बनता है, क्रम्स हमें तंग नहीं करते। और इस लेयर को भी मैंने वैसे ही मॉइस्ट किया है और सारा प्रोसेस वही होगा। तो अब इसकी फ़ाइनल फ्रॉस्टिंग करने के लिए मैं इसका क्या करूँगी, सारे केक बोर्ड और टर्न टेबल पे जितना भी क्रम्स वगैरह थे वो मैंने साफ़ कर लिए हैं। और आज मैंने इस केक पे क्रम कोटिंग नहीं की क्योंकि ये घर के लिए केक था, तो मुझे ये भी था कि अगर इसके ऊपर क्रम्स आ भी जाएंगे तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि एक तो ये घर का केक है और दूसरा इनके जितने भी क्रम्स होंगे ना वो हम ड्राई फ्रूट्स के ऊपर से छिड़काव करेंगे, डेकोरेशन करेंगे, तो वो सारे कुछ छुप जाएगा। तो बस घर के केक में बड़ी रिलैक्सेशन होती है, इसलिए मैंने कोई क्रम कोटिंग नहीं की और बस फाइनल फ्रॉस्टिंग करने शुरू हो गई जैसे कि मैं नॉर्मली करती होती। तो मेरे कहने पे आप इस केक को एक दफ़ा लाजमी ट्राई करें। अगर आपके घर पे मिठाई नहीं है, Burfi नहीं बची तो कोई मसला नहीं है, आप 150 ग्राम के बराबर ले आएँ मार्केट से और इस केक को बनाएं तो भाई बड़ा ही मज़े का केक बनेगा। आपको वाकई में बड़ी रॉयल सी फीलिंग आएगी कि भैया आप बड़ा ही कोई यूनिक और बड़ा ही कोई मज़े का फूड खा रहे हैं। तो बस यहाँ पे मैंने फ़ाइनल फ्रॉस्टिंग में क्रीम की थोपा थापी ज़्यादा नहीं की क्योंकि सेंटर में भी क्रीम लग चुकी थी, तो फिर मैंने साइड्स को अच्छे तरीके से क्रीम से कवर नहीं किया। और ये केक जो है मैं अपने भाई की बर्थडे के लिए बना रही थी, तो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि कोई न्यू और यूनिक फ्लेवर का केक बनाऊँ, कौन सा बनाऊँ कौन सा बनाऊँ। तो बस फ्रीज़र में मुझे Burfi नज़र आई और मैं बनाना शुरू हो गई। अच्छा जी, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई इसके ऊपर छिड़काव होगा ड्राई नट्स का, तो ये देखिए इसको जो है मैंने सारे ड्राई नट्स से कवर कर दिया है। और मेरे पास डेसिकेटेड कोकोनट भी रखा था, वो भी मैंने छिड़क दिया, तो उससे और भी लुक इन्हेंस हो गई। और मेरे पास बर्थडे टॉपर रखा हुआ था, वो भी मैंने लगा दिया।
तो आप लोगों ने बताना है कि ये केक आप लोगों को कैसा लगा, भाई ज़रूर ट्राई करिएगा और उसका फ़ीडबैक मुझे दीजिएगा। और आप लोग जो भी केक और जो भी रेसिपी मुझे सीखते हैं तो उसका फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दिया करें। और अगर आप लोग मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं पिक्चर्स वगैरह तो इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मुझे मैसेज करें, वहाँ पे भी शेयर कर सकते हैं। मुझे आप लोगों से भाई बातचीत करने में बड़ा ही मज़ा आता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग मुझसे सीख रहे हैं और उसमें कामयाब भी हो रहे हैं। तो भाई ये केक बहुत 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 मज़े वाला बना था, ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और सच में मेरा बहुत दिल कर गया फिर से केक बनाऊँ। <laughs> अल्लाह हाफिज़।